बिहार के अंदर एक Twitter नेता हैं, उनका नाम है tejashwi yadav जी। अभी पिछले दिनों मानसून सत्र हुआ, उसमें एक भी दिन उन्होंने सत्र में जाने का काम नहीं किया। लगातार वो सदन को इग्नोर करके पता नहीं कहीं टूर पे हैं या क्या है, बिहार के डेवलपमेंट को नज़र में रख करके एक ऐसा बजट बनाया गया जिसमें यहाँ के लोगों को कैसे ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार मिले, कैसे यहीं पर विकास की एक तस्वीर खींची जा सके, और इसको दरकिनार करने वाले या इसको इग्नोर कर देने वाले नेता को निश्चित तौर पर बिहार की जनता भी खारिज कर देगी। जनता बेहतर नेतृत्व के लिए नीतीश कुमार को चुनी है, एनडीए को चुना है, और ये बहुत क्लियर है कि एनडीए बिहार और केंद्र मिला करके जो आर्थिक आधार पर जो लाया गया है, क्रीमी लेयर का मामला जो जिसकी बात कही जा रही है, उसका हम लोग विरोध करते हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं First Bihar, मैं हूं आपके साथ शैलेंद्र कुमार। देखिए, हमारे साथ बातचीत करने के लिए RLM के प्रदेश प्रवक्ता Rahul कुमार जी। Rahul कुमार जी, इन दिनों Tejashwi प्रसाद यादव जो है नेता प्रतिपक्ष पंद्रह तारीख से जा रहे हैं आभार यात्रा पर, लोगों के बीच जाएंगे।
देखिए, ये जो बिहार के अंदर एक Twitter नेता हैं, उनका नाम है tejashwi yadav जी। अभी पिछले दिनों मानसून सत्र हुआ, उसमें एक भी दिन उन्होंने सत्र में जाने का काम नहीं किया। बिहार ने मैंडेट दिया है एनडीए को, लेकिन नीतीश कुमार जी की कृपा से सत्रह महीने की सरकार में वो रहे। लेकिन दुर्भाग्य यह है कि जो मैंडेट उनको बिहार ने दिया, नेता विपक्ष के तौर पर उनकी एक बड़ी जिम्मेवारी उनकी तय हुई, लेकिन उस जिम्मेवारी को वो कभी नहीं समझते हैं और लगातार वो सदन को इग्नोर करके पता नहीं कहीं टूर पे हैं या क्या है, मुझे नहीं मालूम है, लेकिन अलग-अलग कार्यक्रमों में तो वो दिखते हैं पार्टी के कार्यक्रमों में, लेकिन पिछले दिनों उन्होंने एक कार्यक्रम किया पूरे प्रदेश में, उसमें भी वो नहीं दिखे। तो कई अवसरों पर वो अक्सर गायब रहते हैं। ऐसी स्थिति में वो दावा करते हैं कि जनता के दिलों में वो रहते हैं, तब मुझे नहीं लगता है कि पंद्रह अगस्त से जो कार्यक्रम शुरू करेंगे उसमें कोई बहुत ज़्यादा जनता उनको रिस्पांस देने वाली है। बिहार में इस केंद्र की सरकार ने बजट में जिस तरह का दिया है योगदान, विशेष पैकेज बिहार को मिला है, उसको भले rjd या यहाँ की जो गठबंधन दल के लोग हैं वो नकार दें, लेकिन इन्हीं के गठबंधन के दल तो दिल्ली में कहते हैं कि बजट तो सिर्फ बिहार और आंध्र प्रदेश के लिए है। ये अलग बात है कि बजट बिल्कुल समयानुकूल है और बिहार को आज़ादी के बाद पहली बार बिहार के डेवलपमेंट को नज़र में रख करके एक ऐसा बजट बनाया गया जिसमें यहाँ के लोगों को कैसे ज़्यादा से ज़्यादा रोजगार मिले, कैसे यहीं पर विकास की एक तस्वीर खींची जा सके, ये सभी कुछ है उसमें।
और इसको दरकिनार करने वाले या इसको इग्नोर कर देने वाले नेता को निश्चित तौर पर बिहार की जनता भी खारिज कर देगी।
पार्टी में बैठक होती है, बैठक से बैठक में नहीं जाते हैं, विधानसभा का सत्र चल रहा था उसमें नहीं जाते, मगर आज मंदिर जाते हुए नजर पड़े हैं, मंदिर जा रहे हैं।
देखिए, आस्था के सवाल पर मैं कोई बात नहीं कहना चाहूँगा, सबकी व्यक्तिगत आस्था होती है, लेकिन लोकतंत्र में सबसे बड़ा जो मंदिर होता है वो संसद और विधानसभा होता है, विधान परिषद और राज्यसभा होता है। वहाँ पे जनता ने आपको जो भी मैंडेट दिया, आप नीतीश जी की कृपा से भले आप सत्रह महीनों की सरकार में रहे, लेकिन मोटे तौर पर जो मैंडेट आपको मिला था वो एक मजबूत विपक्ष के तौर पर मिला था। उस भूमिका को निभा पाने में आरजेडी और उनके सर्वे सर्वा जो युवा तुर्क कहे जाते हैं या अपने को जो भी कहिए, तेजस्वी जी पूरी तरह से गायब रहे। और आ, कल मैं देख रहा था कि वो चिकित्सा प्रकोष्ठ का कुछ कार्यक्रम था आरजेडी में, तो कई डॉक्टर्स बेहद नाराज़ थे कि भाई हम लोग को बुलाया गया और तेजस्वी जी के नाम पे बुलाया गया और वहाँ पर वो नहीं मिले। तो ये तस्वीर दिखाई पड़ती है। देखिए, ये चाहते हैं कि जो गोल्डन स्पून लेकर के राजनीति में आए, 25 साल की उम्र में ये डिप्टी सीएम बन गए। क्यों? क्योंकि लालू जी इनके लिए सब कुछ थे और उसी गोल्डन स्पून को ये समझते हैं कि बिना कोई संघर्ष किए जनता बिहार की हमको स्वीकार कर लेगी। 2020 में किन परिस्थितियों में इनको सीटें मिली हैं ये किसी से छिपा हुआ नहीं है। उस वक्त आपको मालूम है कि जो लोजपा रामविलास जो अभी पार्टी है, उस वक्त लोजपा हुआ करती थी और हमारी पार्टी जो माननीय upendrakushwaha जी के नेतृत्व की जो राष्ट्रीय लोक समता पार्टी थी, हम लोगों ने अलग चुनाव लड़ा था और इसका असर कई सीटों पर हुआ था। इसकी वजह से इनको जो मिल गया तो इनको ये भ्रम हो गया कि जनता ने इनको चुना है। जनता बेहतर नेतृत्व के लिए नीतीश कुमार को चुनी है, एनडीए को चुना है और ये बहुत क्लियर है कि एनडीए बिहार और केंद्र मिला करके जो तस्वीर दिख रही है वो बहुत ही बेहतरीन है। और नौकरियों की बात मैं करूं तो आप देखेंगे ये कहते हैं कि हमने बहुत सारी नौकरियां दी, लेकिन पिछले 15-20 सालों में तो लगातार बिहार के अंदर नौकरियां हैं। और अभी शिक्षकों के लिए पचासी नब्बे हज़ार सीट अभी एग्जाम्स हुए हैं, अभी सात तारीख से सिपाही भर्ती की परीक्षा होने वाली है। इसी तरह से लंबी तस्वीर है इसकी। आपको याद होगा कि सम्राट चौधरी जी ने भी कहा कि भाई हम अगले चुनाव में जाने से पहले हमने जो वादा किया है वो पूरा करेंगे। माननीय नीतीश कुमार जी कई अवसरों पर कह चुके हैं। पर्यटन को लेकर के तमाम जो अवसर हो सकते हैं, चाहे वो चिराग पासवान जी हों, कल उन्होंने परसों पटना में कार्यक्रम किया इन्वेस्टमेंट को लेकर के, इसके पहले मांझी जी कई तरह के कार्यक्रम में भाग ले चुके हैं। तो बिहार एक अलग तरह की तस्वीर इस बजट के बाद दिखाई पड़ रहा है। और हम लोगों ने, हमारी मुलाकात दिल्ली में हुई थी एक बैठक में वित्त मंत्री माननीय सीतारमन जी से, उसमें उन्होंने कहा था कि बिहार के अंदर कैसे हम मैन्युफैक्चरिंग पर काम कर सकेंगे, कैसे हम एग्रो बेस्ड मैन्युफैक्चरिंग पर काम कर सकेंगे, कैसे हम खनन की दिशा में हम काम कर सकेंगे, उसके लिए लगातार हमारी सर्वे की टीम जा रही है और बजट में जो प्रावधान किया गया उसके अलावे भी हम वित्तीय सहायता बिहार को देंगे, दूसरे इन्वेस्टमेंट कैसे हो सकेगा उस पर भी हम काम करेंगे और बिहार को हम आगे लेकर के आना चाहते हैं। ये इस बजट के माध्यम से मैं आपको
चलिए एक आखिरी सवाल लेंगे। चिराग पासवान है, आप ही के घटक दल के हैं, केंद्र में मंत्री भी, वो कह रहे आरक्षण के आरक्षण जो है उसके सुप्रीम कोर्ट के में जाएंगे, जन याचिका दायर करेंगे। tejashwi yadav का उन्होंने समर्थन किया है।
देखिए, इसमें दो पहलू है। पहली बात तो ये कि हर व्यक्ति को आज़ादी है कि सुप्रीम कोर्ट में रिव्यू पिटीशन के लिए वो जा सकते हैं। हमारी पार्टी का जहाँ तक पक्ष है, इस जो फैसले आए हैं सुप्रीम कोर्ट का उसके दो पहलू हैं। एक तो है कि कोटा में जो वर्गीकरण का मसला है उस पर हमारी पार्टी इस बात की पक्षधर है कि जैसे ओबीसी में ईबीसी को आरक्षण मिला और उसका फ़ायदा सामाजिक भागीदारी के तौर पर, राजनीति में भागीदारी के तौर पर बिहार में दिखता है, और अगर इसी तरह का प्रयोग एससी और एसटी के कोटा में किया जाए तो निश्चित तौर पर जो बहुत पीछे रह गए हैं, जिनके साथ बहुत तरह का भेदभाव आज़ाद भारत में हुआ है, उनको शायद मुख्य धारा में लाना आसान हो जाएगा। लेकिन एक दूसरा पहलू है जिसको आर्थिक आधार पर इस आरक्षण को सुप्रीम कोर्ट लाना चाहती है, इसीलिए बार बार क्रीमी लेयर क्रीमी लेयर की बात हो रही है। तो मैं बहुत स्पष्ट करूं कि हमारे नेता माननीय upendrakushwaha जी का स्पष्ट मानना है, आरक्षण सामाजिक भागीदारी का मामला था, न कि आर्थिक आधार पर इसको करने का मामला था। किसी भी स्थिति में एससी हो, एसटी हो या ओबीसी हो, वहाँ पे किसी भी मामले में जो आर्थिक आधार पर जो लाया गया है क्रीमी लेयर का मामला जो जिसकी बात कही जा रही है, उसका हम लोग विरोध करते हैं और संसद इस मामले में हस्तक्षेप करे और संसद आरक्षण को लेकर के एक फुल प्रूफ प्लान बनाए ताकि कोई भी बैकलॉग भी नहीं रहे, आईआईएम हो, चाहे आईआईटी हो, चाहे केंद्रीय विश्वविद्यालय हो, चाहे जुडिशरी हो। तो
इस बात इस बात को लेकर जीतन राम मांझी और चिराग पासवान आमने सामने हो गए हैं दोनों।
नहीं, देखिए, ये ऐसा कुछ नहीं कि आमने सामने की बात है, सब लोग अपने अपने विचार को लेकर के बढ़ रहे हैं और मुझे संसद से पूरी उम्मीद है कि आरक्षण को लेकर के एक राय बनेगी और ऐसी राय बनेगी जो इस देश के लोगों की भावनाओं के साथ होगा, उसकी भागीदारी के साथ होगा, चाहे वो छुआछूत का सवाल हो, चाहे सामाजिक उत्पीड़न का सवाल हो, उस पर एक राय बन करके उभरेगी। कोई भेदभाव की बात नहीं है, कोई अंतर्विरोध की बात नहीं है एनडीए के अंदर। एनडीए के अंदर सब लोग एक साथ हैं और मुझे लगता है कि चीज़ें आगे आने वाले दिनों में बहुत स्पष्ट हो जाएंगी।
चलिए देखिए, ये हमारे साथ बातचीत कर रहे थे RLM के प्रदेश प्रवक्ता राहुल कुमार। तमाम सवालों का जवाब दिया। तमाम खबरों के साथ बने रहे फर्स्ट भाषा शैलेंद्र कुमार।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है, आपके अपने सपनों का आशियाना।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है? मतलब ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.